Hello everyone, ZN classes में आपका स्वागत है। आज हम पढ़ने वाले हैं class 10 के कंप्यूटर विषय के प्रतिदर्शी प्रश्न पत्र के बारे में। ये एक प्रश्न पत्र है जो कि इस साल 28 मार्च 2022 को होने वाला कंप्यूटर के एग्ज़ाम के लिए बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। इसमें जो क्वेश्चंस हैं वो 99% लगभग Board pariksha में पूछे जाएंगे। तो देखते हैं प्रश्न नंबर एक। पहला है बहुविकल्पीय प्रश्न। इनमें से नंबर वन, निम्न में से कौन हार्डवेयर नहीं है? आपको बताना है इन चार ऑप्शंस में से कौन सा ऑप्शन हार्डवेयर नहीं है। तो सीपीयू, रैम, विंडोज़ या मॉडम। दूसरा प्रश्न है बाइनरी संख्या 1010 का होल टू का मान होगा 14 का बेस 10, 12 का बेस 10, 10 का बेस 10 और 11 का बेस 10। नेक्स्ट है किस लॉजिक गेट में केवल एक इनपुट एवं एक आउटपुट होता है? नॉट, नॉर और एंड एंड। लास्ट वाला है एंड। इनमें से आपको बताना है किस लॉजिक गेट में केवल एक इनपुट एवं एक आउटपुट होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है किसी फाइल को बंद करने के लिए किस फंक्शन का प्रयोग होता है? ई ऑफ, एंड, क्लोज या इनमें से कोई नहीं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं पांचवा ऑब्जेक्टिव। लाइनक्स में इंसर्ट मोड से कमांड मोड में जाने के लिए किस कुंजी यानी की का प्रयोग होता है? इंस, इस, टैब, इंटर। नेक्स्ट प्रश्न है प्रश्न नंबर दूसरा, निम्नलिखित का संक्षिप्त वर्णन कीजिए। अब यहाँ से ऑब्जेक्टिव खत्म हो गए हैं और हमें अब जो है सब्जेक्टिव क्वेश्चन आ गए हैं। निम्नलिखित का संक्षिप्त वर्णन कीजिए। इसमें पहला है नंबर एक बैंडविड्थ, दूसरा ऑप्टिकल फाइबर, तीसरा इंटरनेट और चौथा जीनोम। नेक्स्ट है सीक्वेंशियल फाइल। प्रश्न नंबर तीसरा, निम्नलिखित को समझाइए, यानी इसकी आपको डेफिनेशन वगैरह लिखनी है, इसकी परिभाषित करना है आपको। डिमॉड्यूलेशन, ब्राउजिंग, लाइनक्स में file search, truth table, next है एरे। प्रश्न नंबर चार, प्रश्न नंबर चार में आपको क्या करना है, सभी खंडों के उत्तर दीजिए। जिसमें पहला है लाइनक्स की कमियों की व्याख्या कीजिए। दूसरा है बीसीडी एवं ईबीसी डीआईसी का तुलनात्मक वर्णन कीजिए। नेक्स्ट है गा बाइनरी संख्या पद्धति में घटाने के नियम की व्याख्या कीजिए। नेक्स्ट घ नॉर गेट की सहायता से और गेट की रचना कीजिए एवं इसका ट्रूथ टेबल बनाइए। नेक्स्ट है अड़ा सर्चिंग क्या है, इसकी क्रियाविधि का वर्णन कीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं प्रश्न नंबर पाँच, यह है सभी खंडों के उत्तर दीजिए। का मॉड्यूलेशन क्या है? इसके विभिन्न प्रकारों के नाम लिखिए एवं किसी एक को उदाहरण सहित समझाइए। ये सारे वह प्रश्न हैं जो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है class 10th Board Exam के लिए, तो आप वीडियो को स्किप मत कीजिए, लास्ट तक देखिए। खा नेक्स्ट क्वेश्चन है, किन्हीं दो नेटवर्क प्रोटोकॉल के नाम लिखिए एवं उनका तुलनात्मक वर्णन कीजिए। नेक्स्ट है, लाइनक्स की प्रमुख विशेषताओं का वर्णन कीजिए। प्रश्न नंबर छः है, सभी खंडों के उत्तर दीजिए। नंबर एक, सी भाषा के विकास का इतिहास लिखिए। दूसरा है, स्ट्रिंग मैनिपुलेशन से संबंधित प्रमुख चार फंक्शनों के नाम लिखिए एवं इन्हें समझाइए। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, एफ एफ क्लोज और दो small bracket, F E of दो small bracket, F print F दो स्मॉल ब्रैकेट एवं एफ स्कैन एफ और दो स्मॉल ब्रैकेट फंक्शनों की उदाहरण सहित व्याख्या कीजिए। प्रश्न नंबर सात, सी भाषा में एक प्रोग्राम लिखिए जो किसी एरे में बारह संख्या इनपुट कराए तथा उनमें से अधिकतम एवं न्यूनतम संख्या को छापे। या तो आप ये प्रश्न करिए या फिर अथवा में दूसरा है, विभिन्न प्रकार की सॉर्टिंग के नाम लिखिए एवं इन्हें उदाहरण सहित समझाइए। नेक्स्ट प्रश्न है खा, किन्हीं दो प्रकार की सर्चिंग का तुलनात्मक वर्णन कीजिए। प्रश्न नंबर आठ का का, सी भाषा में किसी फाइल से डाटा पढ़ने के लिए कौन-कौन से फंक्शन उपलब्ध हैं, इन्हें उदाहरण सहित समझाइए। प्रश्न नंबर ख, फाइल क्या होती है, इसके विभिन्न प्रकारों के नाम लिखिए एवं इन्हें समझाइए। या तो आप ये लिखिए, इन दोनों को करिए, या फिर ये जो अथवा में नीचे वाला इसको आप सॉल्व करिए। ये क्या है, सी भाषा में एक प्रोग्राम लिखिए जो तीन संख्याओं में सबसे बड़ी संख्या को ढूंढे एवं प्रिंट करे। ये class 10th computer के पेपर के मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। यदि आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you.